जेल में बंद मुकतार अंसारी को लेकर बड़ी खबर कड़ी निग्रानी और बॉडी कैम की नजर में मुकतार आखिरकार हर 30 दिन में क्यू बदल जिये जाएंगे सुरक्शा कर्मी यदि आपको बीते दिनों जेल कर्मियों की मिली भगत से मुक्तार अंसारी को विशेश सुविधाय दिये जाने का मामला सुर्खिया बना था जब मुक्तार की मौच की ख़बरे सामने आई थी मगर अपने गुनाहों की सजा काट रहा बाहुवली मुक्तार पर योगी सरकार कोई रहम के मूड में नहीं है तभी तो बांदा जेल में बन्द मुक्तार अंसारी पर जेल प्रशाशन ने पहरा और भी कड़ा करने का फैसला लिया है ख़बर है कि CCTV कैमरे और बॉडी कैम को बढ़ाय जाने के साथ साथ मुक्तार अंसारी के हाथे की सुरक्षा में लगे पुलिस कर्मियों को भी हर महीने बदले की विवस्ता लागू की जाएगी मुक्तार की सजा और मजा के मामले को लेकर जाच के सवाल खड़े हुए तो डियाईजी संजीब तरपाठी को जाच सौपी गई इसी जाच रिपोर्ट के अधार पर मुक्तार अंसारी के हाथे की सुरक्षा में बदलाओ किया गया सुरक्षा में बदलाओ अब बांदा जेल में हर महीने 15 जेल कर्मियों के स्टाफ दूसरे जनपतों से ड्यूटी पर लाई जाएंगे जेल बॉर्डर से लेकाई डिपकी जेलर यहां सभी जेल कर्मी बांदा जेल में मुक्तार के हाथे की महीने जूटी करेंगे और अगले महीने वर दूसरे जेल का स्टाफ हाथे की सुरक्षा जूटी करेगा इस बतलाओ में इस बास का भी ध्यान रखा जाएगा कर्मी मुक्तार की सुरक्षा में नहीं लगाए जाएंगे जो पहले उसके बंद रहने के दौरान तैनाथ थे मुक्तार अंसारी के हाते में और 20 CCTV कैमरा लगाए जाएंगे इसके साथ ही जेल कर्मियों को बॉडी बॉन अतिरिक्त कैमरे भी दिये जाएंगे इतना ही नहीं जेल मुख्याले की तरफ से साफ कर दिया गया है कि हाते में लगा कोई भी CCTV कैमरा कभी बंद नहीं होगा अगर कोई भी कैमरा बंद होता है तो इसको ततकाल ठीक किया जाए और मुख्याले को सूचित किया जाएगा यानि साफ है के बांदा जेल में बंद मुक्तार अंसारी की सुरक्षा व्यवस्ता बुक्ता की जा रही है तबी तो जेल कर्मियों के बदलाओ की व्यवस्ता को लागू कर दिया गया है सीसी टीवी कैमरा और बॉडी वान कैमरा बढ़ाय जाने को लेकर प्रस्ताव भेजा जा चुका है उत्तरप्रदेश को बाहू वली विधायक मुक्तार अंसारी पंजाब की रोपड जेल में पिछले दो साल से वी आईपी ट्रीटमेंट के साथ रह रहा था सुप्रीम कोट ने 26 मार्च को पंजाब सरकार को आदेश दिया था कि संगीन मुकदमों में आरोपी विधायक मुक्तार अंसारी को अत्तरप्रदेश सरकार को सौप दिया जाए पंजाब पुलिस दो साल पहले बांदा जेल से ही एक मुकदमे के सलसले में मुक्तार अंसारी को पंजाब ले आई थी जिसके बाद से मुक्तार अंसारी पिछले दो साल से पंजाब की रोपड जेल में बंद था मगर ये योगी की सरकार है जुल्मों का हिसाब भी रखती है और सजा के बाद का भी हिसाब किताब रखा जाता है मतलब साफ है बांदा जेल में सक्त निगरानी में रहेगा माफिया मुकतार अंसारी कोई वियाईपी ट्रीटमेंट नहीं मिलेगा ब्योर रपोर्ट न्यूस्वालिया